Hello friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं लाई आपके लिए खूबसूरत सी मोती वाली डिज़ाइन, मोती वाली बॉर्डर। इस डिज़ाइन का यूज़ आप ladies cardigan, jacket, sweater, blouse के बॉर्डर में कर सकते हैं। बाजू की बॉर्डर बना सकते हैं, गले की बॉर्डर इस डिज़ाइन से बना सकते हैं। बच्चों के स्वेटर में गले की बॉर्डर और बाजू की बॉर्डर में डाल सकते हैं, नीचे भी बॉर्डर में डाल सकते हैं इसे। मतलब इस डिज़ाइन का मेन यूज़ आप बॉर्डर में कर सकते हैं, खास करके लेडीज़ और बच्चों के स्वेटर में। ठीक है, डिज़ाइनर स्वेटर अगर आप बना रहे हैं तो बहुत आसान सी डिज़ाइन है, सिर्फ चार लाइन का पैटर्न है और चार फंदों में ही बन जाती है डिज़ाइन। ठीक है, तो इसके लिए देखिए ये मैंने रॉयल ब्लू कलर का ऊन लिया है। मेरे पास ये मोती है, ठीक है, और मोती के साथ क्रोशिया हुक मैंने पैकेट में रख लिया है ताकि गायब ना हो, क्योंकि अक्सर मेरे क्रोशिया इधर उधर हो जाते हैं। तो मैंने मोती वाला क्रोशिया मोती वाले पैकेट में ही रख लिया है। जब भी मुझे मोती वाला वर्क करना होगा तो मुझे क्रोशिया खोजना नहीं होगा। तो ये वाली मोती मैंने ली है जिसके अंदर से क्रोशिया आराम से निकल जाएगा। तो देखिए मैं आपको दिखा दूँ, देखिए मैं एक मोती दिखा देती हूँ। ऐसी मोती आपको लेनी है जिसके अंदर से आप पतला क्रोशिया पास कर सकें। देखिए, ठीक है, ऐसी आपको मोती लेनी है। तो ये मेरी मोती जो है ये चाइनीज़ मोती है और क्रोशिया हुक जो है ये मेरा पाँच नंबर का है। ठीक है, पाँच नंबर का क्रोशिया हुक है, पतला सा हुक देख सकते हैं आप। देखिए इतना पतला हुक है। बस आपको ये देखना है कि मोती में से आर पार हो जाए, धागे को बाहर खींच सके। ठीक है, तो ये इतनी बड़ी मोती है। और अब इसके बाद जो है हम डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। तो ये जो डिज़ाइन है हमारी, ये design multiple of four plus three, चार के मल्टीपल और प्लस थ्री फंदों में बनती है। तो यहाँ पे मैं ब्लाउज़ बना रही हूँ, विमेंस ब्लाउज़ बना रही हूँ दुल्हन के लिए। किसी लड़की की शादी है तो उसने ऑर्डर दिया था, तो मैं ये ब्लाउज़ बना रही हूँ। अगर आपको ब्लाउज़ सीखना है तो इसके स्टेप बाय स्टेप वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा। ठीक है, तो आज हम सिर्फ बॉर्डर ये डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये मैंने थर्टी सेवन, थर्टी सेवन फंदे लिए हुए हैं, सॉरी थर्टी सेवन थर्टी फाइव फंदे मैंने लिए हैं, पैंतीस फंदे लिए हुए हैं। और यहाँ पे ये मैंने बारह नंबर की सिलाइयाँ ली हुई है। ठीक है, बारह नंबर की सिलाई से हम ये बॉर्डर बनाएंगे, क्योंकि ये चार लाइन देखिए बॉर्डर के पहले मैंने चार लाइन उल्टा उल्टा बनाया, तो ये हम बारह नंबर से बनाएंगे, उसके बाद ये बॉर्डर हम दस नंबर से बनाएंगे। अगर एक ही नंबर की आप सिलाई से बनाएंगे तो ये जो बॉर्डर है श्रिंक हो जाएगा, ये सिकुड़ता है तो नीचे फैल जाएगा और ऊपर सिकुड़ जाएगा, तो उसका लुक अच्छा नहीं आएगा। तो बारह नंबर की सिलाई से सबसे पहले हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन के चार सिलाइयाँ कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट रो सारे फंदों को आपको उल्टा उल्टा बुन लेना है। ठीक है, रो फ़र्स्ट कंप्लीट हो गई है, अब रो सेकंड, फिर हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। सेकेंड रो कंप्लीट हो गई, अब थर्ड रो में फिर हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन लेंगे। रो थर्ड है, देखिए रो थर्ड कंप्लीट हो गई, अब रो फोर्थ, फोर्थ में हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो बना लेते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये हमने चार सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली है। अब हम दस नंबर की सिलाई इसमें लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए दस नंबर की सिलाई हम इसमें लगाएंगे और यहाँ से हम अपनी डिज़ाइन बनाएंगे, ठीक है। तो पहला फंदा हम स्किप कर लेंगे, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है। ऊन को आपको पीछे करना है, एक दो तीन, ये जो तीसरा वाला फंदा है, ठीक है, इस फंदे को आपको इस पर गिरा देना है, ठीक। अब इसको आपको एक फंदा सीधा, ऊन आगे, एक फंदा और सीधा, ठीक है। तो ये हमने जो एक फंदा कम किया था उसका एक फंदा बढ़ गया, ऊन आगे एक फंदा उल्टा, ठीक है। फिर ऊन पीछे, अब देखिए एक दो तीन, ये जो तीसरा फंदा है इसको आपको इस पर गिरा देना है, ठीक है। तीसरे गिरा दिया, एक फंदा हमने सीधा बुन बुना, फिर एक आगे, फिर एक फंदा सीधा, ठीक है। ये तीन, फिर उन आगे एक फंदा उल्टा, ठीक है। फिर उन पीछे एक दो तीन, तीसरे फंदे को आप इस पे गिरा देंगे, एक फंदा सीधा, ऊन आगे, एक और फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। ये चार फंदे का पैटर्न है, यही पैटर्न रिपीट करना है आपको। फिर से देख लीजिए, एक दो तीन में से तीसरे को हम दो फंदे पे गिरा देंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन आगे, फिर एक फंदा सीधा बुन लेंगे और ऊन आगे एक फंदा उल्टा, ठीक है। फिर उन पीछे, तो ऐसे ही आपको लास्ट तक बना लेना है। ये इसको हमने इस पे गिराया, एक फंदा सीधा, ऊन आगे, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा। तो बना लेते हैं लास्ट तक हम इसको। ये देखिए हमने डिज़ाइन कंप्लीट कर दी, लास्ट में एक फंदा है तो ये राइट साइड है चूँकि, तो उन पीछे करके लास्ट वाले फंदे को आप सीधा बुन लीजिए, ठीक है। अब हम डिज़ाइन की सेकेंड रो पर आते हैं। फंदा यहाँ भी, सिलाई यहाँ भी चेंज करेंगे हम। अब देखिए सेकेंड रो में पहला फंदा हम स्किप करेंगे, ऊन आगे एक फंदा आप सीधा बुनेंगे, ठीक है। एक फंदा सीधा, ऊन आगे, तीन फंदे उल्टे, एक देखिए दो और ये तीन, तीन फंदे उल्टे, ठीक है। तो ये यहाँ से ये चार फंदे का पैटर्न रिपीट करेंगे। देखिए ऊन आगे, एक फंदा सीधा, ऊन अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, ठीक है। फिर उन आगे एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, ठीक है। तो यही पैटर्न आपको लास्ट तक फॉलो करना है। ऊन आगे एक फंदा सीधा और तीन फंदे उल्टे। तो बना लेते हैं इसको पहले हम। ये देखिए, ये फंदे का पैटर्न पूरा हो गया। लास्ट में दो फंदे हैं तो इन दोनों को हम सीधा बुन लेंगे, एक और ये दो, ठीक है। अब देखिए डिज़ाइन की तीसरी रो, इसमें हम मोती लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए एक फंदा हमने स्किप किया, एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। अब ऊन आ गया। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट है। देखिए तीन फंदे हमने जाली वाली डिजाइन में दिख रहा है, तो एक फंदा आप सीधा बुनिए। अब इस फंदे में आपको मोती लगाना है। तो देखिए मोती लगाने के लिए क्या करेंगे, हम पहले मोती में क्रोशिया हुक इंसर्ट करेंगे, ठीक है। ये देखिए ये हमने क्रोशिया इंसर्ट किया। अब जिस फंदे में मोती लगाना है इसको आपको ऐसे इस तरह से इसको इसमें करना है। इसको थोड़ा टाइट खींच लीजिए और हाथ से धीरे से इस फंदे को इसमें सरका दीजिए। अब ये जो लूप है इसको आप दूसरे फंदे में सिलाई में उतार लीजिए। अगला फंदा सीधा, ठीक है। फिर उन आगे एक फंदा उल्टा, ठीक है। फिर देखिए ये तीन फंदे की डिज़ाइन है। देखिए यहाँ पे तीन फंदे, ये सीधा दिख रहा है, ये जाली वाला फंदा है, देखिए, ठीक है। तो ये एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर एक मोती में हम क्रोशिया हुक ऐसे इंसर्ट करेंगे, ठीक है। और फिर इसको, ठीक है, इसमें हम इसको इस तरह से गिरा देंगे, ठीक है। ये फिर एक फंदा सीधा, ऊन आगे एक फंदा उल्टा, ठीक है। तो ये पैटर्न रिपीट करेंगे। देखिए एक फंदा सीधा, अगले फंदे में मोती लगाएंगे हम इस तरह से, ठीक है। और ये इस फंदे को सीधा, एक फंदा उल्टा। तो ऐसे ही हम लास्ट तक सारे डिज़ाइन में ऐसे मोती लगा लेंगे। ये देखिए ये हमने तीन लाइन कंप्लीट कर ली है, ठीक है। और तीसरी लाइन के लास्ट में है, तो ये देखिए एक फंदा उल्टा बुना है, सीधा फंदा बुनेंगे लास्ट वाला, क्योंकि हमारी सीधी साइड है, ठीक है। तो तीन लाइन हमारी ये कंप्लीट हो गई। फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा तो स्किप करना है हमें, और फिर उसके बाद नेक्स्ट फंदा सीधा। तो जो दूसरी लाइन थी वैसा ही बुनेंगे इसका। दूसरी चौथी लाइन जो है, देखिए एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, तीन उल्टे, एक दो, तीन। तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। फिर एक, दो, तीन। तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो ऐसे ही हम इसको बना लेंगे। तो रॉन्ग साइड से सारी रो हमारी ऐसी ही बनेगी। तो बना लेते हैं। तो ये देखिए हमारी चार लाइन कंप्लीट हो गई। फिर यही चार लाइन आपको रिपीट करनी है। मैं स्टार्टिंग बताती हूँ। देखिए एक फंदा हमने उतारा, एक फंदा हमें उल्टा बुनना है, फिर उन पीछे अब ये तीन में से तीसरे फंदे को आपको इन दो पर गिरा देना है, ठीक है। और फिर एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, ऊन आगे एक फंदा और सीधा, ऊन आगे एक फंदा उल्टा। फिर उन पीछे ये तीसरा फंदा हम इन दोनों पे गिरा देंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, ऊन आगे, फिर एक फंदा सीधा, ठीक है। तो फिर यही चार लाइन हमें बार बार रिपीट करनी है। तो देखिए चार लाइन रिपीट करने के बाद ये इस तरह से हमारी डिज़ाइन बनेगी, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया, देखिए, ठीक। तो ये मैंने यहाँ पे तीन डिज़ाइन बनाई है, ठीक। तो अगर आप ब्लाउज़ बनाना चाहते हैं तो तीन डिज़ाइन बना के रखिए, फिर उसके आगे की प्रोसीजर मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगी, ठीक है। अगर आपको डिज़ाइन अच्छी लगी है तो प्लीज़ डिज़ाइन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको डिज़ाइन कैसी लगी। और अगर ब्लाउज़ सीखना चाहते हैं तो वेट कीजिएगा। Thank you, bye bye.